हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल में। Today we discuss about the condenser. आज हम लोग Condenser के बारे में देखेंगे और classification ऑफ Condenser के बारे में भी जानेंगे। और जो water condition, air water condenser, air condenser और इवोपरेटर, ये सब के बारे में भी पढ़ना है, तो ये सारा चीज़ आपका इसी वीडियो में कवर हो जाएगा। तो let's start our condenser. तो सबसे पहले Condenser के बारे में जानते हैं कि Condenser का काम क्या होता है। तो Condenser का काम क्या होता है? कंडेंस्ड करना, ठीक है, कंडेंस। और कंडेंसेशन प्रोसेस क्या होता है आपको भली बात ही पता है कि कंडेंसेशन प्रोसेस क्या होता है कि किसी भी वेपर को कन्वर्ट करना किसमें, लिक्विड में। वेपर को लिक्विड में कन्वर्ट करना को ही हम लोग कंडेंसेशन प्रोसेस कहते हैं, कंडेंस्ड हो जाना कहते हैं, है ना। जब कोई वेपर से लिक्विड में कन्वर्ट हो तो Condenser का यही काम है कि ये फेज को चेंज करा देता है, वेपर से लिक्विड में कन्वर्ट कर देता है। अगर हम लोग फ्रिज का बात करें तो हम लोग फ्रिज में जो Condenser होता है वो Condenser ये वाला पार्ट होता है जो आप पीछ फ्रिज के जो डोमेस्टिक रेफ्रिजरेटर के बैक साइड का पोर्शन है, this one is our condenser, यही अपना Condenser है, ठीक है। जो बैक पोर्शन है ये Condenser है। ये जो ब्लैक वाला तार लगाया हुआ है, this path is known as condenser. ये AirCooledCondenser है, ये हवा से ठंडा होता है और इसको लॉन्ग पाथ इसलिए बनाया जाता है ताकि वो लंबे समय तक कहाँ हवा में रहे, बाहर रहे, जिससे कि वो ठंडा हो जाए, ठीक है, और अपना वेपर चेंज कर दे, अपना वेपर, वेपर फेज चेंज करके लिक्विड फेज में आ जाए। इसीलिए ये Condenser बाहर में लगाया हुआ है। एयर के कांटेक्ट में होने के कारण इसको लंबा पाथ मिलता है। और ये जो जालीदार इधर जो लगाया हुआ वर्टिकली इतना सारा जाली, वो इसका सरफेस एरिया को बढ़ाता है, इसका सरफेस एरिया को बढ़ाता है ताकि वो हीट क्या करे कि यहाँ जो इस पाइप में हीट फ्लो कर रहा है, जो रेफ्रिजरेंट फ्लो कर रहा है, उसका हीट को ये एक्सेप्ट कर ले और उससे क्या हो, उससे एयर में चला जाए, ट्रांसफ़र कर दे हीट एयर में और वो ठंडा हो जाए। तो इस तरह से क्या करेगा कि वो अपना फेज चेंज करेगा। तो अगर मैं कंडेंसेशन Condenser Condenser का बात करूं तो Condenser कंडेंसेशन प्रोसेस करता है, ये, ये वेपर को लिक्विड फॉर्म में करता है, कन्वर्ट करता है। और ये जो फेज़ चेंज हुआ इसमें कौन से हीट को ये लेता है, अगर हम लोग देखेंगे तो हीट दो प्रकार का हो गया, एक सेंसिबल हीट और एक लेटेंट हीट। तो लेटेंट हीट को, latent heat of latent heat जो है, लेटेंट हीट को ये एक्सट्रैक्ट कराता है। जितना हीट चाहिए हम लोगों को, ठीक है, जितना heat, latent heat of vaporisation, अगर आपको पता है लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन है ना, तो ये लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन को क्या करता है, रिड्यूस्ड करा देता है। जो हीट चाहिए होता है किसी लिक्विड को वेपर बनाने में, उसी हीट को ये निकाल देता है Condenser और उसको लिक्विड फेज में वापस से ले आता है।
तो अभी जो हम लोग देखें Condenser के बारे में, तो Condenser का सिर्फ हम लोग डोमेस्टिक रेफ्रिजरेटर में यूज़ नहीं करते हैं, बल्कि Condenser को हम लोग थर्मल पावर प्लांट में, अगर आपको याद होगा तो टरबाइन में जो स्टीम टरबाइन होता है, तो स्टीम टरबाइन के बाद स्टीम टरबाइन जो होता है जिसमें हम लोग स्टीम की मदद से क्या करते हैं, टरबाइन को चलाते हैं और उससे कनेक्टेड होता है जनरेटर, और जनरेटर का शाफ्ट, शाफ्ट रोटेट होता है और उससे हम लोग को इलेक्ट्रिसिटी मिलता है, ठीक है। तो जो स्टीम हम लोग का जो टरबाइन स्टीम टरबाइन में आता है, वो स्टीम टरबाइन में क्या होता है कि एक्सपेंशन प्रोसेस होने के बाद वो चूँकि वेपर फेज में रहता है तो उसको हम लोग कन्वर्ट कराते हैं लिक्विड में और वापस से उसको ले जाते हैं बॉयलर में, वापस से उसको यूज़ करते हैं। ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि जो स्टीम टरबाइन है, क्योंकि जो अपना स्टीम टरबाइन है वो जो, वो जो इस वाटर का यूज़ करता है बॉयलर में, जिस वाटर को हम लोग गर्म करके भाप बनाते हैं वो वाटर के कौन सा वाटर होता है, हाईली ट्रीटेड वाटर होता है। And we want not to lose it, और हम लोग नहीं चाहेंगे कि वो हाईली ट्रीटेड वाटर को वापस से बर्बाद करके हम लोग उसको यूज़ ना करें, ऐसा हम लोग नहीं चाहेंगे। तो उसका यूज़ करना चाहिए क्योंकि वो हाईली ट्रीटेड है। हम लोग उसको कि उसमें जो केटायन, एनायन और इम्प्योरिटीज़ है सबको निकाल करके हम लोग उसका यूज़ करते हैं बॉयलर में, हीट कराने, हीट करा करके वेपर बना करके उसको स्टीम में यूज़ करते हैं। यूज़ करने के बाद वापस से उसको कंडेंस में, Condenser में कंडेंस करा करके वापस से बॉयलर में लेकर के आते हैं यूज़ करने के लिए। तो ये साइकिल चलता रहता है, हम लोग वापस से उसको यूज़ करना चाहते हैं, इसीलिए भी Condenser का यूज़ करते हैं। तो Condenser का यूज़ बहुत जगह में है, आपको बहुत जगह में Condenser का इस्तेमाल मिलेगा, लेकिन इसका मेन जो फंक्शन है वो फंक्शन यही है कि वो कंडेंस करता है स्टीम को, लिक्विड, लिक्विड में कन्वर्ट करता है। तो condenser is a device in which steam is converted to water. जो स्टीम है उसको कन्वर्ट कर रहे हैं हम लोग वाटर में, ठीक है, वाटर में। लेकिन ये तो हो गया अपना, अगर हम लोग नॉर्मल डेफिनेशन देखें तो, लेकिन अगर हम लोग जनरल डेफिनेशन देखेंगे तब क्या होगा कि condenser is a device in which steam के जगह में वेपर लिखिए, ठीक है। Condenser is a device in which vapour is condensed to liquid. Vapour को कंडेंस कर रहे हैं लिक्विड में, क्यों? क्योंकि आप तो इसमें ये जो स्टीम टू वाटर बोला ये तो बिल्कुल सही है कि स्टीम टू वाटर होता है, लेकिन ये कहाँ पे होता है? ये आपका थर्मल पावर प्लांट में जो स्टीम टरबाइन यूज हो रहा है वहाँ पे जो वेपर है उसको हम लोग वाटर में कन्वर्ट करते हैं ना। लेकिन यहाँ रेफ्रिजरेंट है तो वहाँ जनरल अगर डेफिनेशन होगा तो यहाँ क्या होगा, वेपर होगा और यहाँ पे लिक्विड होगा। तो आप इसको सुधार लेंगे। Condensation can be done by removing heat from exhaust steam under circulating cooling water.
अब बोला कि जो कंडेंसेशन है उसमें क्या करते हैं, कैन बी डन, ये कैसे किया जाता है, by removing heat from exhaust steam. जो एग्जॉस्ट स्टीम है उससे हम लोग हीट निकाल करके, हीट निकाल करके उसको, उसको कंडेंस्ड करते हैं और उसको वाटर में वापस से कन्वर्ट करा लेते हैं, है ना। किस, किस तरह से ठंडा किया जाता है उसको, यूजिंग सर्कुलेटिंग कूलिंग वाटर, ठीक है, using circulating cooling water. But ये ज़रूरी नहीं है कि हम लोग कूलिंग वाटर का ही इस्तेमाल करें, क्योंकि अभी आपको मैंने एग्जांपल दिखाया था यहाँ पे कि इसमें वाटर तो यूज़ नहीं होता है, इसमें तो एयर से कूलिंग होता है। तो हम लोग कोई भी कूलिंग मीडियम का इस्तेमाल कर सकते हैं, वो आइदर वाटर हो आइदर एयर हो, कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है। तो कंडे-, इसका डेफिनेशन क्या एग्जैक्ट होना चाहिए कि condensation can be done by removing heat from exhaust vapour, है ना, ये exhaust vapour using circulating, using any cooling medium, कोई भी कूलिंग मीडियम या अदर वाटर यूज़ करें या एयर यूज़ करें। During condensation the working substance change its phase from vapour to liquid and reject latent heat. और वो वेपर से लिक्विड में कन्वर्ट होगा और उससे कौन सा हीट निकलेगा, लेटेंट हीट निकलेगा। ओके, तो आई होप आपको Condenser के बारे में तो इतना समझ में आ गया। अब हम लोग classification ऑफ Condenser देखते हैं कि Condenser को कितने टाइप का डिवाइड किया गया है। तो Condenser का, Condenser को कैटेगराइज करने के लिए बहुत तरीका है, है ना। तो जिसमें पहला आ गया कि टाइप अकॉर्डिंग टू कॉन्टैक्ट, कि कॉन्टैक्ट हो रहा है कि नहीं, किस तरीके का कॉन्टैक्ट हो रहा है, कि वो वापस ठंडा हो जा रहा है, ये फेस चेंज कर दे रहा है, उससे लेटेंट हीट निकल जा रहा है। तो हम लोग उसमें किस तरीके का कॉन्टैक्ट लगाए हुए हैं उस पर डिपेंड करेगा, तो वो कौन सा कॉन्टैक्ट होगा उसके अकॉर्डिंग जब कैटेगराइज किया गया। ओके, फिर उसके बाद नेक्स्ट आएगा कि कौन सा कूलिंग मीडियम हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, है ना, वाटर यूज़ कर रहे हैं, एयर यूज़ कर रहे हैं या कुछ और यूज़ कर रहे हैं। फिर आएगा कि और भी हम लोग तरीका है, जैसे हम लोग स्टीम पावर प्लांट में जो Condenser यूज़ करते हैं उसको हम लोग बहुत डिफरेंट डिफरेंट तरीके से कैटेगराइज करते हैं, उसके सबके बारे में नहीं जानते हैं हम लोग। जो मेन इंपॉर्टेंट है अभी Refrigeration रिलेटेड हम लोग वो देखते हैं। तो फर्स्ट हो गया contact related, according to contact तो दो हो गया, एक हो गया surface condenser, second one is direct contact condenser. Surface condenser और Direct Contact Condenser. ओके, तो अब हम लोग Surface Condenser का बात करते हैं। आपको Surface Condenser से नाम से तो आपको ये पता चल रहा होगा कि हम इसमें सिर्फ सरफेस टच में होगा और Direct Contact Condenser में डायरेक्ट टच में आएगा, तो दोनों में थोड़ा तो डिफरेंस आपको नाम से ही पता चल रहा होगा। अब हम लोग देखते हैं Surface Condenser के बारे में डिटेल में देखते हैं कि a surface condenser, condenser is one in which condensing medium and vapour are physically separated and used when direct contact is not desirable.
ठीक है। इसमें क्या हो गया कि Surface Condenser एक ऐसा सर्फ Condenser है जिसमें जो कंडेंसिंग मीडियम है, मतलब आप कंडेंसिंग मीडियम का मतलब जैसे आपको जो जो चीज़ आपको ठंडा करना है, ठीक है, उसको ठंडा आप किसकी किसकी माध्यम माध्यम से कर रहे हैं, आइदर आप एयर यूज़ कर रहे होंगे या वाटर यूज़ कर रहे होंगे या कोई रेफ्रिजरेंट यूज़ कर रहे होंगे। तो वहाँ आप जो भी कंडेंसिंग मीडियम ठंडा करने के लिए आप जो यूज़ कर रहे हैं वो और ये जो वेपर है वो, इन दोनों में कोई भी कॉन्टैक्ट नहीं होगा। ओके, जैसे मैं कैसे बताऊं, चलिए मैं पूरा डेफिनेशन बता लेता हूं फिर करता हूं कि इन दोनों में कोई भी कांटेक्ट नहीं होगा, फिजिकल कांटेक्ट नहीं होगा, दोनों फिजिकली सेपरेटेड होंगे, अलग अलग होंगे। और इसका इस्तेमाल हम लोग वहीं करेंगे जहां पे फिजिकल कांटेक्ट का कोई भी ज़रूरत ना हो। ऐसा ना हो कि हमको सही में फिजिकल कांटेक्ट करना पड़े, ऐसा कोई भी नेसेसरी ना हो, तो भी हम लोग ऐसा इस्तेमाल करते हैं। It is a shell and tube heat exchanger. इसमें जो है वो shell and tube heat exchanger है, मतलब एक सेल बनाना पड़ेगा और एक ट्यूब लगाना पड़ेगा, सेल और ट्यूब, ठीक है। Heat exchanger installed at the outlet of each steam turbine in a thermal power power station. कि अगर हम लोग थर्मल पावर स्टेशन, चूँकि Condenser का वहीं सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है, तो हम लोग उसके बारे में यहाँ लिखा हुआ है कि जो आउटलेट है स्टीम का, उसमें हम लोग इस तरह का इंस्टॉलमेंट करते हैं, सेल एंड ट्यूब लगाते हैं, ठीक है। अब हम लोग ऐसा ज़रूरी नहीं है, तो मैं इसका एक फिगर बना देता हूँ, इससे आपको थोड़ा समझने में आसानी होगा कि जैसे मान लीजिए कि ये इस तरह से है, ठीक है, और यहाँ बीच में हम लोग ट्यूब, तो सेल किसको बोलेंगे, जैसे ये क्या है ना, ये सर, सर्कुलर बॉडी है, ठीक है ना, ये भी सर्कुलर बॉडी है, पाइप है एक्चुअली, दोनों होलो पाइप है, दोनों क्या है, होलो पाइप है। अब जैसे ये वाला जो इनर वाला बॉडी है, इस पाइप में हम लोग क्या यूज़ कराएंगे, वेपर फ्लो करा दो इसमें, बीच वाला जो बीच वाला है उसमें वेपर फ्लो करा दो, और जो बाहर वाला है इसमें बाहर बाहर बाउंड्री में क्या फ्लो करा दो, वाटर फ्लो करा दो। तो अगर इधर वाटर फ्लो कर जाए, बाहर बाहर वाला बाउंड्री में वाटर फ्लो कर जाए, मैं उसका कलर चेंज कर देता हूँ, इससे आपको आसानी होगा समझने में कि ये जो बाहर बाहर वाला फ्लो कर रहा है, ठीक है ना, ये मैं बाउंड्री बना देता हूँ इसका अंदर वाला पार्ट का, और ये जो बाहर में फ्लो कर रहा है, तो इन सब का क्या करेगा कि वाटर जो हम फ्लो करा रहे हैं वो बाहर है, और जो स्टीम है वो वेपर कहाँ है, बीच वाला पोर्शन में है स्टीम। स्टीम मेरा कहाँ पे है, तो मैं बताता हूँ फिर से, स्टीम जो है वो यहाँ पे है स्टीम, ठीक है। तो ये क्या करेगा, दोनों एक दूसरे के टच में है क्या, दोनों अलग अलग पाइप में है ना, एक सेल में है और एक ट्यूब में है। जो बीच वाला पोर्शन है उसको हम लोग बोलेंगे क्या, ट्यूब बोलेंगे, और जो बाहर वाला पोर्शन है उसको सेल बोलेंगे। तो इस तरह का shell and tube type arrangement होता है, तो इसी में हम लोग ठंडा करते हैं। तो ये हो गया आपका सरफेस कॉन्टैक्ट, जिसमें आपका सरफेस सिर्फ टच में रहेगा, डायरेक्टली दोनों रेफ्रिजरेंट या दोनों मीडियम एक दूसरे के टच में नहीं रहेंगे, ठीक है, दोनों एक दूसरे के टच में नहीं रहेंगे। और जो DirectContactCondenser है, इसमें हम लोग का डायरेक्ट फिजिकली कॉन्टैक्ट होता है, तो इन्हें डायरेक्ट Contact condenser जो हॉट वेपर है, हॉट वेपर है and cold liquid are introduced into a vessel and allowed to mix directly. इसमें हम लोग दोनों को, जैसे हम लोग टरबाइन यूज़ कर रहे हैं तो टरबाइन में क्या होता है कि जो हम लोग को वेपर मिल रहा है वो तो क्या है, वाटर का फॉर्म ही है। वेपर क्या है, एक वाटर से ही ना वेपर बना है वहाँ पे, तो वो वेपर को हम लोग direct contact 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 condenser use कर सकते हैं वहाँ पे। और दो गर्म वेपर आ रहा, हॉट वेपर को ठंडा पानी के साथ टच में ला दीजिए, दोनों को मिक्स कर दीजिए ठंडा पानी के साथ, तो दोनों क्या होगा, ठंडा पानी थोड़ा गर्म हो जाएगा और जो वेपर है वो कंडेंस होकर लिक्विड बन जाएगा। तो यही होगा आपका, डायरेक्टली मिक्स कर देंगे, rather than being separated by barrier such as wall on heat exchanger tube. तो हम लोग को अलग अलग रखने के जगह, सेपरेट करने के जगह क्या कर रहे हैं, दोनों को यहाँ पे मिक्स कर दे रहे हैं, ठीक है ना, दोनों को यहाँ मिक्स कर दे रहे हैं। लेकिन ये आपका ये Direct Contact Condenser आपका Refrigeration में यूज़ नहीं हो पाएगा, क्योंकि Refrigeration में जो हम लोग रेफ्रिजरेंट यूज़ कर रहे हैं तो वो रेफ्रिजरेंट हम लोग चाहेंगे कि किसी भी प्रकार से लॉस ना हो और वो किसी भी एयर के टच में ना आए और ना तो वो किसी वाटर के टच में आए, ठीक है ना। तो हम लोग यहाँ पे इस तरीके का कोई भी ठंडा का सिस्टम नहीं है, हम लोग जो भी यहाँ करेंगे वो एयर कूल्ड करेंगे, ठीक है, एयर कूल्ड करेंगे, है ना, एयर कूल्ड करेंगे। और अगर बहुत ज़्यादा रेफ्रिजरेंट अगर रहेगा, जैसे हम लोग कोई इंडस्ट्री वगैरह में अगर किसी हैबैक सिस्टम अगर आप देखेंगे, हैबैक पढ़ेंगे हम लोग, हैबैक सिस्टम जो होता है वो सेंट्रलाइज एसी का पार्ट है। तो जो सेंट्रलाइज एसी होता है उसमें क्या होता है कि एक ही, एक ही कूलिंग सिस्टम है, ठीक है ना, और उससे क्या करते हैं, एयर को ठंडा करते हैं और वो एयर का सप्लाई पूरे प्लांट में जितना भी चैम्बर या बनाया हुआ है कमरा, उन सब में वही फ्रेश एयर, ठंडा एयर, चिल्ड एयर को हम लोग सप्लाई करते हैं, उसी को हम लोग सेंट्रलाइज एसी कहते हैं। ओके, तो जब हम लोग सेंट्रलाइज एसी पढ़ेंगे तो वहाँ पे जो रेफ्रिजरेंट यूज़ होता है उसको ठंडा करने के लिए हम लोग वाटर या कोई रेफ्रिजरेंट का मदद लेते हैं। लेकिन जो डोमेस्टिक रेफ्रिजरेटर है उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, सिर्फ एयर से ही ठंडा करते हैं। ओके, अब हम लोग देखते हैं कि मीडियम का इस्तेमाल करने से, मीडियम कौन-कौन सा मीडियम इस्तेमाल करने से हम लोग का ठंडा मिलता है, हम लोग ठंडा कर सकते हैं। जैसे water cooled, water cooled condenser है, air cooled condenser and evaporative. तो वाटर कूल्ड Condenser में क्या है कि हम लोग वाटर का इस्तेमाल करेंगे ठंडा करने के लिए, एयर कूल्ड Condenser में एयर का इस्तेमाल करेंगे ठंडा करने में, Evaporative में है इवोपरेशन प्रोसेस का इस्तेमाल करेंगे ठंडा कराने में। तो अगर आप वाटर कूल्ड Condenser देखेंगे तो इसका फर्स्ट पॉइंट यही हो गया कि WaterCooledCondenser is a condenser in which we cooled refrigerant with the help of water, जिसमें हम लोग वाटर की मदद से ठंडा कर रहे हैं। सेकेंड पॉइंट ये हो जाएगा कि WaterCooledCondenser is a little pricier to install. ये थोड़ा लिटिल प्राइसर है, मतलब महंगा है थोड़ा सा इंस्टॉल करने के लिए स्टार्टिंग में। And this condenser are the more efficient type, और ये बहुत ज़्यादा इफिशियंट टाइप है, मतलब इसमें क्षमता ज़्यादा है कंडेंस करने का। ओके, थर्ड पॉइंट ये जो है ये हो जाएगा कि this condenser required regular service and maintenance. इसको रेगुलर सर्विस एंड मेंटेनेंस चाहिए। जैसे कि हम लोग अगर थर्मल पावर प्लांट का बात करेंगे तो उसमें चूंकि वाटर से डील करता है, तो वाटर से डील, डील करने के कारण क्या होता है कि उसमें बहुत सारा इम्प्योरिटीज़ एंड, अ, अ, फंगीज वगैरह आ जाता है, तो उसके लिए उसको मेंटेनेंस में चाहिए होता है। उसके बाद जो हम लोग वाटर यूज़ करते हैं, जैसे हम लोग को जो वेपर को कंडेंस कराने के लिए जिस वाटर का इस्तेमाल किए, तो उस वाटर को भी हम लोग को ठंडा करना होगा कहीं, क्योंकि आप उस गर्म पानी को, चूँकि आप वो जो आ रहा है वेपर को ठंडा करने के लिए, ठंडा होने की वजह से वो क्या होगा, अगर इनडायरेक्ट कूलिंग वाटर है, इनडायरेक्ट कूलिंग वाटर सिस्टम अगर आपका है, तो हम लोग नॉर्मल वाटर का इस्तेमाल करेंगे ना ठंडा होने के लिए। तो जब नॉर्मल वाटर का इस्तेमाल करेंगे तो वो नॉर्मल वाटर चूँकि गर्म हो जाएगा उसको ठंडा करने के चक्कर में, और जब ये गर्म हो जाएगा तो उसको आप डायरेक्टली नदी या तालाब में तो छोड़ नहीं सकते हैं, क्योंकि नदी और तालाब में बहुत सारा, अ, जीव जंतु है, है ना, वहाँ मछलियाँ हैं और भी बहुत सारा क्रिएचर है। तो हम लोग उसमें गर्म पानी डायरेक्टली अगर छोड़ देंगे तो ये क्या होगा, हम लोग के लिए बहुत नुकसान हो जाएगा, है ना, है। तो हम लोग इस तरह का इकोसिस्टम को, अ, अनबैलेंस कर सकता है, तो हम लोग इस तरह का काम नहीं करेंगे। तो जो गर्म पानी हो गया उस गर्म पानी को आइदर आप ठंडा करके वापस से यूज़ करेंगे, और नहीं तो उसको कुछ देर एटमॉस्फेयर में ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे, तब जा करके उसको हम लोग बाहर छोड़ सकते हैं कहीं। तो इसीलिए बोला गया कि they also required a cooling tower to conserve, to conserve water. Water को कंजर्व करने के लिए, वाप-, वापस से उसको यूज़ करने के लिए हम लोग को एक कूलिंग वाटर एस्टेब्लिश करना होगा, बिठाना होगा, ताकि जो पानी Condenser में जो इनडायरेक्ट वाटर है, जिसको मतलब जिस वाटर को हम लोग टरबाइन में यूज़ नहीं कर रहे हैं, सिर्फ वो ठंडा करने के लिए इस्तेमाल हो रहा है, तो इनडायरेक्ट वाटर है उसको ठंडा करा, कर, कर, करेगा ये, उस तरह का कूलिंग टावर चाहिए होगा हम लोगों को। ओके, हाँ, now our next point is to prevent the corrosion and, and forming of algae. Forming of algae मतलब एल्गी का फॉर्मेशन हो जाता है ना, और चु-, मतलब कोरोजन हो जाएगा अगर, अ, वाटर है, वेपर है या वाटर है, तो आयरन का बॉडी में तो वो कोरोड कर देगा। तो WaterCooledCondenser required a constant supply of makeup water along with water treatment. इसमें बोला क्या गया कि जैसे आप, अ, आप जो क-, स्टीम मतलब टरबाइन से जो निकल रहा है स्टीम, आप उसको क्या कर रहे हैं, ठंडा कर रहे हैं। ठंडा करने के बाद आप उसको क्या कर रहे हैं, यूज़ कर रहे हैं बॉयलर में फिर से उसको स्टीम बनाने के लिए। तो जब बॉयलर में फिर से उसका इस्तेमाल होगा तो आपको क्या लगता है कि एक बार जब स्टीम बन करके पूरा सर्कुलेट हो गया तो कोई स्टीम लॉस नहीं हुआ होगा, कहीं पाइप लीक नहीं हुआ होगा, कहीं वाल्व लीक नहीं हुआ होगा? ऑब्वियस है हुआ होगा। तो जो लॉस हुआ हम लोगों को, उस लॉस को मेंटेन करने के लिए क्या करना पड़ेगा, मेकअप वाटर का इस्तेमाल करना होगा, ताकि जो पानी लॉस हो गया है वो लॉस वाला वाटर आ जाए वापस से। तो वो जो मेकअप वाटर होगा उसको क्या करना होगा, हाईली वाटर ट्रीटमेंट करना होगा। वाटर को ट्रीटमेंट कर करके वहाँ पे भेजना पड़ेगा मेकअप वाटर को। तो वाटर ट्रीटमेंट क्यों करेंगे? टू प्रिवेंट कोरोजन, कोरोजन से बचाने के लिए, एल्गी का फॉर्मेशन ना हो, है ना, इस तरह का चीज़, अनवांटेड चीज़ ना हो, इसलिए हम लोग उसको ट्रीटमेंट करते हैं। उससे जो पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज है, केटायन और एनायन है, उसको रिमूव कराते हैं, उसमें जो भी इम्प्योरिटीज़ है उसको फिल्टर आउट करते हैं, तब जा कर के हम लोग इसका इस्तेमाल कर पाते हैं बॉयलर में। तो depending on the application you can choose from the tube in shell, shell and coil और सेल एंड ट्यूब Condenser. मतलब अपने ज़रूरत के हिसाब से हम लोग कभी tube and, uh, tube in tube का इस्तेमाल करेंगे, सेल एंड कॉइल का या सेल एंड ट्यूब Condenser का, अलग-अलग तरीका है, सबका काम एक ही है। All are essential made to produce the same, सारा का काम यही है कि वो कंडेंस करेगा, है ना, सबका आउटपुट सेम है, but even in the different way, लेकिन हर एक का अलग-अलग तरीका है, लेकिन काम एक ही है, समझ गए। अब अगर हम लोग एयर कूल्ड देखेंगे, अभी तक हम लोग वाटर कूल्ड देखें, अभी हम लोग अगर एयर कूल्ड देखेंगे तो इसमें एयर का एयर का यूज़ किया जाता है ठंडा करने के लिए। तो if a condenser is located on the outside of the unit, अगर Condenser को यूनिट के बाहर लगा दिया जाए, ठीक है ना, जैसे कि आपको अगर दिखेंगे यूनिट के बाहर अगर लगा दिया जाए, तब जाकर के क्या करना होगा, उसको हम लोग एयर कूल्ड करना होगा। The air cooled condenser can provided the easiest arrangement, ये सबसे आसान अरेंजमेंट करना आसान होता है, है ना। This type of condenser eject heat to the outdoor and simply to simple to install, इसको इंस्टॉल करना भी काफ़ी आसान होगा और ये आसान तरीके से कर देगा। लेकिन इसमें जो इफिशियंसी है, एयर में अगर कूल्ड हो तो, तो इसमें जो इफिशियंसी है ठंडा होने का, ये बहुत कम होता है as compare to water condenser. जो वाटर Condenser है, है ना, वाटर मीडियम में कंडेंस्ड अगर होगा तो उसके कंपेयर में एयर कंडेंस्ड कम होगा, है ना, तो ये थोड़ा इफिशियंट कम है। Most common use for this condenser are domestic refrigerator. मैंने पहले ही बताया था कि डोमेस्टिक रेफ्रिजरेटर में इसका सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है। अपराइट फ्रीजर, अपराइट फ्रीजर में भी, and in residential packaged air conditioning unit, है ना। तो इस तरह का एसी में, डोमेस्टिक रेफ्रिजरेटर में, इन सब चीज़ों में इसका इस्तेमाल सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है, एयर कूल्ड Condenser का। A great feature of air cooled condenser is they are very easy to clean. Air cooled condenser काफ़ी आसान होता है साफ़ सुथरा करना, क्योंकि वहाँ पे कोई भी, है ना, यहाँ पे एयर, एयर कूल्ड Condenser में हम लोग अगर कोई मेटल का, जैसे हम लोग पहले वाटर कूल्ड देखे थे तो उसमें बाहर से जो वाटर ठंडा करने के लिए आ रहा था उसमें तो आप उसको ट्रीट करके नहीं ला रहे थे ना, जो आपका अंदर में जो है, जो टरबाइन से आपका निकला था वो तो काफ़ी ट्रीटेड था, उसमें केटायन एनायन नहीं था। लेकिन जो वाटर आप नॉर्मल वाटर जो इस्तेमाल कर रहे हैं ठंडा करने के लिए, उसमें तो केटायन एनायन सब कुछ है, तो वो भी तो मेटल सरफेस के आउटर बॉडी में टच में आ रहा है। आउटर बॉडी के टच में आएगा तो कोरोड तो वो भी करेगा, है ना, तो उसमें भी गंदगी आएगा, तो उसके लिए उसको साफ सुथरा करना पड़ेगा। लेकिन एयर कूल्ड Condenser में इस तरीके का कोई भी बात नहीं होता है। अब मैं देखूंगा Evaporative. Evaporative क्या होता है, आपका सिलेबस में सारा कुछ है, है ना, अंत तक बने रहिएगा। Evaporative जो है, Evaporative क्या होता है, while this remaining the latest popular choice popular choice they are used when either water supply in inadequate to operate water cooled condenser और condensation temperature is lower than can achieve by air cooled air cold condenser. इसमें बोला क्या गया कि अगर मान लीजिए कि इनएडिक्वेट सप्लाई ऑफ वाटर हो, मतलब वाटर कम हो जाए, है ना, वाटर में वाटर से जो हम लोग को ठंडा चाहिए वो कम हो जाए, या फिर वाटर ना हो, हम लोग यूज़ ना कर पाए वाटर का, और जो टेम्परेचर हम लोग को ठंडा करना है वो टेम्परेचर भी ज़्यादा ना हो कि हम लोग को वाटर का इस्तेमाल करना पड़े, है ना, मतलब नॉर्मल अगर आपको ठंडा करना है, है ना, तो उसके लिए हम लोग Evaporative का इस्तेमाल करते हैं। Evaporative, इवोपरेशन प्रोसेस का इस्तेमाल किया जाता है, इसको हम लोग Evaporative कहते हैं, ठीक है। Evaporative condenser can be used inside or outside of a building under the typical condition, operate at low condensing temperature. ये लो कंडेंसिंग टेम्परेचर में ऑपरेट किया जाता है। ये बिल्डिंग के अंदर या बाहर या कहीं भी यूज़ किया जा सकता है। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल बताऊं तो आप कूलर देखें, घर में जो कूलर यूज़ होता है, कूलर कूलर का काम क्या होता है, वहाँ बस एक सिंपल सा फ़ैन लगाया हुआ रहता है, और वो जो फ़ैन क्या करता है कि उसमें हम लोग पानी का सप्लाई करते हैं, और उसमें जो पीछे साइड में पुआल जैसा कुछ कुछ लगाया हुआ रहता है, तो वो क्या करते हैं, हम लोग पानी का पंप का यूज़ करके, जो समरसीबल पंप लगाते हैं, पंप का यूज़ करके हम लोग वो पूरा पुआल को भिंगा देते हैं। और जब फ़ैन स्टार्ट करते हैं तो वो पुआल कहाँ पे रखते हैं, तीनों साइड में लगा के रखते हैं और आगे साइड में भी लगा के रहता है, पूरी तरह से कवर्ड रहता है वो पुआल से। तो जब फ़ैन चलता है, जब अपना फ़ैन चलता है तो क्या होता है, वो एयर को सक करेगा। कहाँ से सक करेगा, ऑलमोस्ट पीछे से सक करेगा। तो जब वो भींगा हुआ पुआल से होते हुए गर्म हवा, बाहर का गर्म हवा जब वो पुआल से होते हुए अंदर जाएगा तो क्या होगा, इवोपर उसमें जो हीट है वो इवोपरेट हो जाएगा, तो वो ठंडा एयर हो जाएगा, और वो ठंडा एयर को वो आगे की ओर फैन की मदद से, फोर्स्ड फैन की मदद से वो हवा आगे की ओर चला जाएगा। तो Evaporative प्रोसेस वही कहता है, ठीक है ना। हम लोग इसका एक फिगर भी देखेंगे नीचे में। Typically these are used in large commercial air conditioning unit. हम लोग अगर लार्ज एयर कंडीशनिंग यूनिट है, जैसे बहुत बड़ा एरिया में अगर करना है, तो हम लोग यही करते हैं, जिसका इस्तेमाल मैंने आपको पहले ही बता चुका है। जो सेंट्रलाइज एसी है, सेंट्रलाइज एसी जो इंडस्ट्री प्लांट वगैरह में किया जाता है वो ऑलमोस्ट इसी तरीके का पार्ट होता है। Although they are not necessity the most efficient, ये ज़रूरी नहीं है कि ये काफ़ी ज़्यादा इफिशियंट हो, लेकिन फिर भी इस्तेमाल किया जाता है। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, ये वार्म एयर यहाँ से आया, इससे पास हुआ और ये जा कर के फ़ैन इसको बाहर छोड़ देगा जो कि कूल्ड एयर होगा। ठीक है, यहाँ पे पानी रखा हुआ है, पानी की मदद से हम लोग पंप कराएंगे। देखिए यहाँ ड्रॉप वाइज ड्रॉप वाइज गिराया जा रहा है, है ना। ठीक है, तो इसी तरह से होगा। अब इसका जो ये जो कूलर का जो प्रोसेस है उसको यहाँ पे लिखा हुआ है कि when warm water is drawn into the air cooler, जब वार्म वाटर वार्म एयर को एयर जब सक होगा एयर कूलर में तो it pass through a wet honeycomb cooling medium. जो हनी कोम्ब मतलब जो पुआल जैसा कुछ लगाया हुआ है झल्लीदार टाइप का, इससे पास होगा वो। जब वो इससे पास होगा तो as it passes through the honeycomb cooling medium, water fall, falling over it absorb heat from the air causing the water to evaporate. और उससे क्या होगा, जो वो, वो जो हीट होगा वो हीट कौन ले लेगा, वाटर ले लेगा हीट, और वो वाटर इवोपरेट हो जाएगा और एयर मेरा ठंडा हो जाएगा। Thus result in cooler moist moisturised air, और जो एयर होगा वो मॉइस्चराइज हो जाएगा, मॉइस्चर आ जाएगा उसमें और वो ठंडा हो जाएगा। A powerful fan thus propels this cool air into the room, और वो जो एयर है पावरफुल फैन है ना, या फिर फोर्स्ड फैन आप कह सकते हैं, तो फोर्स्ड फैन क्या होगा, वो ठंडा हवा को रूम के अंदर छोड़ देगा। Okay, the result is a constant flow of fresh and moisturised cooled air while stale air is circulated out of the room through an open window और डोर। और जो बासी हवा है रूम के अंदर में वो खिड़की दरवाज़ा से बाहर चला जाएगा। ओके, तो यही मेन फंक्शन है कूलर का। आपको आज बहुत कुछ समझ में आया होगा, कूलर का फंक्शन वगैरह भी समझ में आया। Okay, thanks for the listening. As always, God bless you all. Stay at home, keep learning.